Hello guys, welcome back to my channel. अब मैं बनाने जा रही हूँ मशरूम की सब्ज़ी। तो मैंने साफ़ कर लिया मशरूम को। अब मैं मशरूम में डालूँगी गर्म पानी ताकि उसमें जो भी धूल वूल हो वो हट जाए। सो मैंने डाल दिया गर्म पानी मशरूम में। अब मैं मसाला में लूँगी अदरक, लहसुन, जीरा और फिर काली मिर्च। अब मैंने कढ़ाई बैठा दिया। कढ़ाई हो गई गर्म, डाला मैंने तेल। तेल गर्म करने के बाद उसमें डाल दी मैंने जीरा। जीरा के चटकने के बाद उसमें मैं डालूँगी एक चॉप किया हुआ प्याज। अब देख सकते हैं गाइस, मैंने प्याज डाल दिया। अब प्याज को गोल्डन ब्राउन तक चलाऊँगी जब तक ना गोल्डन ब्राउन हो जाए। प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब मैं डालूँगी मशरूम, जिसमें मैंने गर्म पानी करके धो लिया था, ठंडा होके उसे प्लेट पे निकाल दिया। अब मैं डाली मशरूम। अब मशरूम को चलाऊँगी जब तक मशरूम हल्का सा सॉफ्ट ना हो जाए। अब देख सकते हैं गाइस, मशरूम को मैं चला रही हूँ। मशरूम सॉफ्ट होने के बाद अब मैं डालूँगी नमक, हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, और जो हमने पीस के रखा था मसाला, वो मसाला डालूँगी। अब मैं अच्छा से मिक्स करूँगी। सारे मसाला, हल्दी, नमक सारे को साथ मिक्स करूँगी। अब लो मीडियम कर देना गाइस ताकि मसाला जले ना। अब मैं उसी में डाल दूँगी एक चॉप किया हुआ टमाटो, फिर उसे भी मिलाऊँगी ताकि साथ में सब पक जाए, मसाला भी टमाटर भी। सो गाइस, अब देख सकते हैं कुछ देर बाद मैंने फिर धनिया पत्ता डाला, जो कि हमारा मशरूम हो गया है तैयार। आप इसे चपाती, रोटी, पूरी, चावल के साथ खा सकते हैं। इस तरह हमारा मशरूम बन के दिख रहा है। सो गाइस, आपको इस वीडियो, ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताइएगा। Thank you.